Everyone, my name Neeraj and you watching Nee review point. तो आज हम जिस मूवी के बारे में बात करने वाले हैं उस मूवी का नाम है the eighth night. The eighth night movie को भी हाल ही दो हज़ार बीस जुलाई में रिलीज़ किया गया है, जो हॉरर थ्रिल से भरी हुई मूवी रहेगी। अगर हम मूवी की शुरुआत की बात करें तो शुरुआत में हमें देखने के लिए मिलता है, हमें एक बैकग्राउंड में वॉइस सुनाई देती है जो कि एक प्राचीन दैत्य की कहानी को सुनाता है। और दूसरी ओर हमें जहाँ पर एक्चुअल में कहानी स्टार्ट होती हुई दिखाई देती है, जब हमें ये देखने के लिए मिलता है कि यहाँ पर एक आर्कियोलॉजिस्ट है जो कि चीज़ को खोजने के लिए बहुत ही ज़्यादा पागल हो रखा है। यहाँ पर वो किसी तरह करके रेगिस्तान में जाके काफ़ी सालों की मेहनत के बाद उसका एक हिस्से के खोज लेता है और एक हिस्से के संदूक को खोजने के बाद उसको ये लगता है कि अब वो दुनिया को प्रूफ कर देगा कि वो रॉन्ग नहीं है। यहाँ पर वो ये सब करने के बाद सारे लोग उस पर केस कर देते हैं या फिर कुछ लोग उसे पागल ठहरा देते हैं। तभी हमें नेक्स्ट सीन ये देखने के लिए मिलता है, वो उस संदूक को ओपन करता है और उसमें अपना ब्लड को डालता है और जहाँ पर हमें ये देखने के लिए मिलता है कि कुछ भी नहीं होता। लेकिन थोड़ी देर वेट करने के बाद जब वो खुद को मारने की कोशिश करता है और तभी वहाँ पर हमें एक लाल रंग की आंख उत्पन्न होती हुई दिखाई देती है। तभी यहाँ पर हमें एक मंक देखने के लिए मिलता है जिसका नाम होयोंग होता है, जो कि अपने कैसल में बैठा बुद्धिस्ट की फोटो के सामने कुछ कर रहा होता है। यहाँ पर उसके पास भी एक पत्थर से बना हुआ संदूक सा होता है जिसको वो ओपन करने की कोशिश करता है, लेकिन वो उसको ओपन नहीं करता। वो जहाँ पर पीछे से आ रही कुछ नेगेटिव पावर्स को देखता है और वहाँ से हमें नेक्स्ट सुबह होती हुई दिखाई देती है। तभी हमें जहाँ पर एक और लड़के की एंट्री होती हुई दिखाई देती है जिसका नाम होता है चियोंग सोक, जिसके साथ वो होयोंग मोंक रह रहा होता है। यहाँ पर हमें ये देखने के लिए मिलता है चियोंग सोक जो है वो अपने आप को दो साल से मौन व्रत में रखे हुए है। यहाँ पर होयोंग म्यो चियोंग सोक को कहानी बताता है कि मैंने काफ़ी समय पहले तुम्हें एक कहानी बताई थी एक दैत्य की जिसको बुद्धिस्ट भी ख़त्म नहीं कर पाए थे और उनको एक तरह से अलग अलग कर दिया था। और जहाँ पर ये देखने के लिए मिल रहा है कि जब वो दोनों शक्तियाँ आपस में मिल जाएंगी तो हमें किसी को एक को जाकर तो उस जिसका एक हिस्सा पूर्व में है और एक हिस्सा रेगिस्तान में है जिसको खोज लिया गया है, हमें पूर्व वाले हिस्से को बचाना होगा। जब हमारे पास सिर्फ सात रातें होगी, सात दिन हो गए, जब वो दैत्य बार बार जाकर हर दिन हर दिन उन सातों पहाड़ों को पार कर लेगा और वो आठवीं रात को जाके अपनी पूरी शक्ति को पा लेगा। जहाँ पर हमें सीन फिर से टर्न होता हुआ दिखाई देता है और जहाँ पर हमें एक रात दिखाई देती है जब जहाँ पर एक पर्सन शिकार के लिए जंगल में जाता है, वो अननोन पर्सन होता है और हमें ये देखने के लिए मिलता है कि वहाँ पर उसके ऊपर कोई अटैक कर देता है। सीन टर्न होता है और सीन टर्न होके हमें एक कपल के ऊपर देखने के लिए मिलता है जो कि अपने मोटल में बैठे अपने डे को एंजॉय कर रहे होते हैं, अपनी पर्सनल बातें कर रहे होते हैं। तभी तभी यहाँ पर हमें उस हंटर की रूम में एंट्री होते हुए दिखाई देती है मोटल में और दूसरी ओर वहाँ पर वो उन दोनों कपल्स पर अटैक कर देता है। अटैक करने के बाद उस कपल को मार देता है और जहाँ पर एक लड़की ही बचती है। यहाँ पर वो अपनी बॉडी को लड़की के अंदर ट्रांसफ़र करता है, वहाँ से हमें जाता हुआ दिखाई देता है। तभी हमें नेक्स्ट डे देखने के लिए मिलता है, यहाँ पर हमें होयोंग फिर से दिखाई देता है। यहाँ पर वो ये बोलता है कि वो कहानी शुरू हो चुकी है जिसके बारे में मुझे मैंने तुम्हें बताया था, अब तुम्हें इस कहानी को खुद सॉल्व करना होगा। यहाँ पर चियोंग सोंग थोड़ा सा शरीफ सा होता है, अपनी बातों को सुनता है और चुपचाप वहाँ से चला जाता है। और तभी जहाँ पर हमें एक इन्वेस्टिगेटर की एंट्री होती हुई दिखाई देती है जिसका नाम होता है कीमो।
किम हो मोटल के अंदर इंटर होता है और वहाँ पर वो इस तरह की थिंग्स को देखकर थोड़ा टाइम के लिए वहाँ पर इस सोच में पड़ जाता है कि किस तरह से डेथ हुई है यहाँ पर, क्योंकि इस तरह से वो सब चीज़ें हुई होती हैं कि जिनको देखने के बाद कोई भी एक तरह से शौक हो जाए। जहाँ पर ये देखने के लिए मिलता है कि चियोंग सोक को उसका मोंक उसके सेकंड पार्टनर के पास भेज देता है जिसका नाम पार्क होता है और जिसके बारे में लोगों को बहुत ही कम पता होता है। और जहाँ पर चियोंग सोक उसके पास जाता है और जहाँ पर एक स्टेशन पर बैठा होता है जहाँ पर उसकी टिकट गिरती है और पीछे से उसका वो बैग चोरी हो जाता है जिस पर उसने वो पत्थर रखा होता है, संदूक को रखा होता है। यहाँ पर चियोंग सोक किसी ना किसी तरह करके पार्क को खोज लेता है और यहाँ पर हमें रेलवे स्टेशन पर भी एक लड़की दिखाई देती है जिसकी हमें एक छोटी सी झलक दिखाई देती है, उसके बारे में अभी हमें तक स्टोरी में नहीं पता होता। यहाँ पर पार्क और चियोंग सोक दोनों एक साथ मिलते हैं और यहाँ पर हमें ये देखने के लिए मिलता है कि चियोंग सोक उसको सभी बातें बताता है लेकिन पार्क आगे से कोई भी रिस्पॉन्स नहीं करता। तब सीन टर्न होता हुआ दिखाई देता है, वही मोटल वाली लड़की उस डिलीवरी मैन के ऊपर अटैक करती है और यहाँ पर डिलीवरी मैन के अंदर अपने शरीर को प्रवेश कर लेती है और इस तरह से यहाँ पर हमें मोटल वाली लड़की का एंड होता हुआ दिखाई देता है। हमें नेक्स्ट डे देखने के लिए मिलता है कि यहाँ पर पार्क और चियोंग सोक दोनों ही नेक्स्ट डे निकल पड़ते हैं अपनी कहानी को अंजाम देने के लिए। यहाँ पर हमें ये देखने के लिए मिलता है चियोंग सोक और पार्क एक दूसरे से बात नहीं करते और यहाँ पर पार्क को और चियोंग सोक की कोई कहानी होती है जो कि उसे पिछले पास से जुड़ी होती है जिसके बारे में हमें एक्चुअल में अभी तक पता नहीं होता। हमें जहाँ पर किम हो की एंट्री देखने के लिए मिलती है जो कि इन्वेस्टिगेटर है, अपने ऑफिस में बैठा बात कर रहा होता है अपने फ्रेंड्स के साथ इन केस के। तभी उसे वहाँ पर कॉल आती है और यहाँ पर हमें उसी टनल वाले केस की जहाँ पर मोटल वाली लड़की की लाश पड़ी होती है उसी के बारे में हमें देखने के लिए मिलता है। वो उस केस को देखता है और देखने के बाद फिर से वहाँ पर सोच में पड़ जाता है। दूसरी ओर हमें उसका फ्रेंड देखने के लिए मिलता है जो कि उसको एक साइकिक के बारे में बताता है, लेकिन वो साइकिक की बातों पर यकीन नहीं करता। वो बोलता है कि हम लोग इन्वेस्टिगेटर हैं, हम लोग अपने हिसाब से थिंग्स को सॉल्व कर लेंगे। और एक तरह से सिंपल सी बात ये होती है कि वो इन्वेस्टिगेटर बाकी चीज़ों पर यकीन नहीं करता, आज सुपर नेचुरल पावर्स पर सिर्फ एक ही अपनी पावर्स पर यकीन करता है जिसमें उसको लगता है कि रियलिटी है। यहाँ पर कहानी आगे बढ़ती है और यहाँ पर चियोंगसोंग और पार्क वन बाय वन करके उन लोगों को ढूंढने लगते हैं जो कि एक तरह से पहाड़ है जिनको वो मॉन्स्टर मारकर अपना नेक्स्ट आई को पाना चाहता है और जहाँ पर वो एक दूसरे को नहीं पा पाते। यहाँ पर हमें ये देखने के लिए मिलता है कि चियोंगसोंग और पार्क एक प्लेस पर इकट्ठे होकर एक एरिया को छानने की कोशिश करते हैं और एक साइकिक को खोजने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर हमें ये देखने के लिए मिलता है कि चियोंगसोंग और पार्क एक एरिया में डिफरेंट डिफरेंट जगह पर काम कर रहे हैं और जहाँ पर चियोंगसोंग उसी गली में चला जाता है जहाँ पर उसने उस लड़की को देखा होता है और उस लड़की का नाम होता है एरन। अभी तक उसे ये नहीं पता होता कि वो उस लड़की का उसके साथ रिश्ता क्या है, क्या उसके साथ मतलब उसकी स्टोरी लाइन है। वो उसके साथ कुछ देर के लिए रुकता है और यहाँ पर बात करने के बाद वो वहाँ से चला जाता है। अब इस लड़की की और भी बहुत ज़्यादा एरन की बहुत ज़्यादा आगे स्टोरी लाइन होने वाली है जिसके बारे में हमें अभी तक मालूम नहीं होता। तभी हमें नेक्स्ट डे देखने के लिए मिलता है जब वो वहाँ से वापस जा रहा होता है उसे एक लड़की दिखाई देती है जो कि मतलब एक तरह से डीमन होती है और वो जब भी उसको देखता है तो उसके मतलब लेफ्ट साइड वाले फेस के ऊपर आंखें आईज आनी ओपन हो शुरू हो जाती हैं, जिसे चियोंगसोक देख के थोड़ा डर जाता है और वहाँ से चुपचाप चला जाता है। यहाँ पर हमें पार्क की भी एंट्री देखने के लिए मिलती है। यहाँ पर पार्क किम हो की इन्वेस्टिगेशन वाली प्लेस पर जाता है। यहाँ पर वो किम हो को नहीं देखता। यहाँ पर वो उस प्लेस को इन्वेस्टिगेट करना शुरू करता है, लेकिन वो उस लाश को देखकर वहाँ से चुपचाप बॉडी को देखकर वहाँ से चला जाता है। यहाँ पर हमें फिर से पार्क और किम हो आपस में मिलते हुए दिखाई देते हैं। यहाँ पर किम किम हो पार्क की थोड़ी जांच पड़ताल करता है, दोनों के बीच में फाइट होती है और वहाँ से चले जाते हैं। पार्क वहाँ से भाग जाता है। यहाँ पर चियोंगसोक और पार्क एक साथ फिर से दोनों इकट्ठे होते हैं और हमें ये देखने के लिए मिलता है कि पार्क चियोंग चियोंगसोक से काफ़ी ज़्यादा परेशान सा होता है क्योंकि उसे अकेले रहने की आदत होती है। यहाँ पर चियोंग पार्क को वो अपनी सारी कहानी बताता है और यहाँ पर पार्क उसी घर को ढूंढने के लिए निकल जाता है। यहाँ पर वो उस लड़की को उसने देखा था क्योंकि वो समझ चुका था। अगर पार्क का थोड़ा पास देखने के लिए मिलता है जब वो चियोंगसोक से के पेरेंट्स से बहुत ज़्यादा नफरत करता था। किसी तरह करके उनके पेरेंट्स की डेथ हो जाती है चियोंगसोंग के, और जहाँ पर चियोंगसोंग की बचता है। और जहाँ पर पार्क ह्योयोंग का एक तरह से पार्टनर होता है जो कि उसके साथ कैसल में रहता है, मंक ही होता है, लेकिन वो मंक वाली लाइफ को छोड़कर वो एक नॉर्मल सी लाइफ जीने को शुरू कर देता है। यहाँ पर हमें फिर से टर्न और ट्विस्ट आता हुआ स्टोरी में दिखाई देता है जब पार्क चियोंगसोक को बताता है कि आज के बाद कोई भी तुमसे पूछे तो उसे कह देना कि हम दोनों कभी भी नहीं मिले। और यहाँ पर वो पार्क को यह बताता है कि जिस लड़की को तुमने देखा है, जिस घर में तुम गए थे, वो कोई और नहीं है, वो एक तरह से डीमन का ही नेक्स्ट पड़ाव है। यहाँ पर वो उस लड़की को मारने की कोशिश करता है अपनी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मतलब गुड ओपिनियन वाली पावर से। यहाँ पर हमें ये देखने के लिए मिलता है कि चियोंग सोंग को ये सुनकर थोड़ी घबराहट होती है और पार्क उसको मारने के लिए निकल पड़ता है। दूसरी ओर जहाँ पर किम हो भी पार्क को देख लेता है और किम हो भी पार्क के पीछे पीछे जाने लगता है। यहाँ पर हमें चियोंग सोंग और चियोंग सोंग पार्क और किम हो एक ही एरिया में घूमते हुए दिखाई देते हैं, बस आपस में मैट नहीं करते। और जहाँ पर हमें कहानी आगे बढ़ती हुई दिखाई देती है जब चियोंग सोंग को एरन से मिलता है और उसे लेके वहाँ से भाग जाता है। तभी हमें नेक्स्ट डे देखने के लिए मिलता है कि पार्क उसी घर में जाता है जहाँ पर हमें एक लेडी दिखाई देती है जिसका अभी अभी तक फेस नहीं दिखाई देता। वो सिर्फ ये बोलती है कि वो फिर से जहाँ से भाग गई है। यहाँ पर किम हो फिर से आता है और किम हो पार्क के हाथ में एक तरह से वो नाइफ सा देख के घबरा जाता है और हमें ये देखने के लिए मिलता है किम हो पार्क के बीच में फाइट होती है। यहाँ पर हमें फिर से वो डीमन वाली लड़की दिखाई देती है जिसका हमें एक्चुअल में नाम नहीं पता होता। यहाँ पर डीमन वाली लड़की किम हो पर अटैक करती है और पार्क जिन को वहाँ से सेव करके भाग कर चली जाती है। यहाँ पर पार्क जिन फिर से उस डीमन वाली लड़की के पीछे पीछे जाता है। यहाँ पर किम हो का फ्रेंड आ जाता है। वहाँ पर वो बैक साइड से किम हो के फ्रेंड पर अटैक कर देती है और जहाँ पर वो डीमन वाली लड़की खत्म हो जाती है, उसकी लाइफ एंड हो जाती है और वो किम हो के फ्रेंड में चली जाती है। यहाँ पर पार्क किसी तरह करके भाग जाता है और वहाँ पर हमें कॉप्स आते हुए दिखाई देते हैं। लेकिन कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब पार्क यहाँ पर उसको पकड़ने के लिए जाता है उस लड़की को, लेकिन वो उसे पकड़ नहीं पाता। लेकिन हमें देखने के लिए मिलता है जब एरन और चियोंगसोंग एओक्सन के लिए एओक्सन प्लेस के लिए निकल जाते हैं जो कि एक तरह से पूर्व के पहाड़ों के बीच है। यहाँ पर उसके पीछे पार्क भी जाने लगता है, लेकिन वो थोड़ा लेट हो जाता है और उसकी बस थोड़ी लेट हो जाती है। यहाँ पर हमें ह्यो की एंट्री देखने के लिए मिलती है जो कि पार्क के साथ बात करता है। यहाँ पर उसका टाइम खत्म हो जाता है और यहाँ पर पार्क बस को पकड़ के योक्सन के लिए निकल जाता है। तभी हमें नेक्स्ट कहानी में बहुत बड़ा सीन देखने के लिए मिलता है जब किम हो उसी घर में जाता है और वहाँ पर हमें साइकिक देखने के लिए मिलती है, जहाँ पर साइकिक पूरी की पूरी कहानी उस लड़के को बताती है किम हो को, और हमें जे देखने के लिए मिलता है जब दूसरी ओर पार्क और चिंग हो भी एक सेम प्लेस में पहुंच जाते हैं और दूसरी ओर हमें फिर से किम हो की कहानी देखने के लिए मिलती है जो कि उस साइकिक लड़की के साथ बैठा होता है। और भी हमें ये देखने के लिए मिलता है जब किम हो को वो लेडी कहानी सुना रही होती है, वो बताती है कि बहुत टाइम पहले एक लड़की हुआ करती थी जिसको मतलब काफ़ी लोग परेशान करते थे। तभी हमें ये रिश्ता पता लगता है कि एरन जो है वो उस आर्कियोलॉजिस्ट के मतलब एक तरह अडॉप्टेड डॉटर है। वो आर्कियोलॉजिस्ट से काफ़ी अच्छा प्यार करती थी और उसने खुद को उसके लिए कुर्बान कर दिया था, क्योंकि उस संदूक को खोलने के लिए एक तरह से पवित्र ब्लड चाहिए होता था, एक बिल्कुल साफ सुथरा ब्लड चाहिए होता था, साफ रूह का। और जहाँ पर एरन ने उसके लिए अपने आप को मार दिया था। और दूसरी ओर हमें जे देखने के लिए मिलता है वो किम हो को जे बताती है कि जिनको तुम ढूंढ रहे हो वो सात के सात मेंबर एक मेडिटेशन ग्रुप के मेंबर हैं। इससे पहले जितने भी हंटर, डिलीवरी मैन और वो मोटर वाले लड़कों की डेथ हुई है, जितने बाकी लोगों की, वो सारे के सारे एक तरह से मेडिटेशन ग्रुप के लीडर थे। अभी जहाँ पर दो ही लोग बचते हैं, जहाँ पर एक होती है एरन और दूसरी होती है और दूसरा होता है किम हो का फ्रेंड, जो कि पहले ही मर चुके होते हैं लेकिन वो किसी तरह से जी रहे होते हैं। यहाँ पर वो लेडी फिर से किम हो को ये बताती है कि वो मर चुका है लेकिन तुमने ही उसे बचाया है। और जहाँ पर वो जे बोलती है कि तुम्हें हमारे पास अभी भी वक्त है, तुम योक्सन के लिए निकल जाओ। यहाँ से हमें किम हो अयोक्सन के लिए निकलता हुआ दिखाई देता है। लेकिन दूसरी ओर हमें ये देखने के लिए मिलता है किम हो का फ्रेंड यहाँ पर ओक्सन पहुंच जाता है और वहाँ पर जाके मोंक्स के टेम्पल पर अटैक करना शुरू कर देता है घर पे। हमें फिर से सीन टर्न होता हुआ दिखाई देता है जब चियोंगसुंग और पार्क एक घर में वापस मिलते हैं। जब पार्क जे पूछता है कि तुम्हारे साथ कोई और भी था, तो वो चियोंगसुंग जे देख के हैरान हो जाता है कि वो लड़की क्यों नहीं है वहाँ पे जिसको वो एरन को अपने साथ भगा के लेके आया था सेव करने के लिए। लेकिन एक्चुअल में हमें जब किम हो के साथ वो लेडी बात कर रही होती है, वो बताती है कि एरन एक तरह से भूत है जो कि काफ़ी टाइम से रह रही थी, जिसकी मतलब रूह को एक तरह से पूरी तरह से शांति नहीं मिली, मुक्ति नहीं मिली। फिर से चोंगसोंग और पार्क आपस में बात करते हुए दिखाई देते हैं और जहाँ पर किम हो के फ्रेंड को फाइनली ख़त्म करने की कोशिश में का प्लान में लग जाते हैं। जहाँ पर हमें ये देखने के लिए मिलता है कि पार्क और चोंगसोंग पूरी तरह से मंत्र का यूज़ करके, पावर्स का यूज़ करके यहाँ पर एक सुरक्षा कवच बता बनाते हैं और जिसके अंदर वो किम हो के फ्रेंड को बुलाते हैं। यहाँ पर किम हो का फ्रेंड पूरी तरह से उस पावर से पोजेस हो चुका होता है, डीमन वाली पावर से। उसकी राइट साइड पूरी तरह से एक तरह स्क्रैचेस और डार्क स्क्रैचेस से भर चुकी होती है।
जहाँ पर चियोंग सोंग किसी तरह से उस कवच से बाहर होता है और यहाँ पर पार्क उसके फ्रेंड को बुलाता है किम हो को, और दोनों आपस में एक तरह से बात करने लगते हैं। यहाँ पर किम हो का फ्रेंड पार्क को जे बोलता है कि मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं है क्योंकि तुम उस संदूक को नहीं खोल सकते, क्योंकि तुम उस मंक को छोड़कर जा चुके थे जब उसे तुम्हारी ज़रूरत थी और तुम्हारी जगह उस चियोंग सोंग ने ली है। अब जे सुन के पार्क थोड़ा कंफ्यूज हो जाता है और जहाँ पर किम हो का फ्रेंड जे बोलता है कि तुम्हें अपने आप को ख़त्म कर लेना चाहिए, तुम्हें जहाँ पर ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर किम हो का फ्रेंड एरन को आवाज़ लगाता है। एरन यहाँ पर चियोंग सोंग के पास आती है और चियोंग सोंग की ब्लेजर को उतार देती है क्योंकि उसके ब्लेजर पर कुछ ऐसे मंत्र्स लिखे होते हैं जिनकी वजह से चियोंग सोंग अभी भी सेफ होता है। यहाँ पे पार्क क्या करता है, यहाँ पर सीधा ही किम हो के फ्रेंड के चेस्ट पर गोली मार देता है, लेकिन किस तरह से थोड़ा सा पेन होता है लेकिन वो बच जाता है। यहाँ पर फिर से हमें कहानी आगे हुई बढ़ती हुई दिखाई देती है जब यहाँ पर किम हो की भी वहाँ पर उसी सेम प्लेस पर एंट्री हो जाती है। यहाँ पर हमें जे देखने के लिए मिलता है कि एरन एक तरह से वहाँ से गायब हो जाती है और चियोंग सोंग वहाँ से भागने लगता है और जहाँ पर किम हो का फ्रेंड चियोंग सोंग के पीछे भागता है और चियोंग सोंग को पकड़ने के बाद पार्क जो है वो किम हो के फ्रेंड के राइट लेग पर को शूट करता है और यहाँ पर हमें फिर से वो डीमन वाला किम हो का फ्रेंड वहाँ पर गिरता हुआ दिखाई देता है। लेकिन कहानी में ट्विस्ट तो अभी आना बाकी होता है जब यहाँ पर उसकी बॉडी ट्रांसफर करके चियोंग सोंग में पहुंच जाती है और उसकी थर्ड आई ओपन हो जाती है। तभी हमें नेक्स्ट डे देखने के लिए मिलता है जब उसकी थर्ड आई ओपन होती है तो एक तरह से हमें आसमान में एक लाल रंग का चांद ओपन होता दिखाई देता है। तभी जहाँ पर पार्क जे देख के बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाता है, डर जाता है और यहाँ पर पार्क एक तरह से जे बोलता है उस डीमन वाली चियोंग सोंग की बॉडी को कि वो उसकी बॉडी ले ले लेकिन चियोंग सोंग को छोड़ दे। तभी हमें जहाँ पर जे देखने के लिए मिलता है कि पार्क और चियोंग सोंग का क्या कनेक्शन था आपस में पार्क पा, पास्ट में। तभी जहाँ पर डीमन वाला चियोंग सोंग बोलता है कि तुमने ही इसकी फैमिली को एक तरह से फिनिश किया था, तुम्हें तो इससे बहुत नफरत थी, अब तुम्हें इससे प्यार इतना क्यों हो गया क्यों हो चुका है। हमें यहाँ पर जे देखने के लिए मिलता है जब वो डीमन वाला चियोंग सोंग पार्क को पकड़ लेता है। यहाँ पर पार्क किसी तरह से अपनी पावर्स का यूज करके उसी पर अटैक कर देता है और जहाँ पर चियोंग सोंग बच जाता है और पार्क वहाँ पर अपनी ही बॉडी में उसको लेकर अपने आप को ख़त्म कर लेता है और इस तरह से हमें कहानी का खत्म एंड होता हुआ दिखाई देता है। हमें नेक्स्ट डे देखने के लिए मिलता है जब चियोंग सोंग उसी रेगिस्तान में वापस जाता है और एरन से मिलता है जिसकी मतलब एक तरह से डेथ हो चुकी है, सिर्फ उसकी रूह वहाँ पर घूम रही है और उसी तरह से हमें सीन खत्म होता हुआ दिखाई देता है। मेरी ओर से एट्थ नाइट बहुत अच्छी मूवी है जिसमें आपको हॉरर, थ्रिल, क्राइम, सस्पेंस सब कुछ देखने के लिए मिलेगा। तो आप इस मूवी को जाकर एंजॉय कर सकते हो the eighth night को।